नमस्ते दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? आशा करता हूं दोस्तों आप लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों बिहार दरोगा सब इंस्पेक्टर का नया भर्ती आ चुका है दोस्तों। ऑफिशियली वेबसाइट पर दोस्तों इसका नोटिफिकेशन जारी किया जा चुका है। संपूर्ण डिटेल्स हम इस वीडियो में आपको बताएंगे, कौन कौन फॉर्म को भर सकता है, आपका उम्र है, इसके लिए आपका संपूर्ण सिलेबस क्या रहने वाला है, सैलरी कितना मिलेगा, ए टू जेड सरल भाषा में आपको जानकारी देंगे। चलिए दोस्तों, जो पहले नोटिफिकेशन जारी किया गया है ना ऑफिशियली वेबसाइट के माध्यम से, वो मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दोस्तों, हमने ऑफिशियल जो वेबसाइट है ना Bihar police subordinate service commission यानी बीपीएसएससी, वो ओपन कर लिया है। देखो सबसे पहले आपको करना क्या है ना, दो डिपार्टमेंट में आपको मैं बता दूं ना, दो डिपार्टमेंट में आपका दरोगा का वैकेंसी जारी किया गया है। एक जो डिपार्टमेंट का अगर हम नाम बताऊं ना, ये प्रोविजन डिपार्टमेंट यानी मद्य निषेध में दरोगा का वैकेंसी है। और दूसरा अगर बात करें तो बिहार फायर सर्विस यानी दोस्तों अग्निशामन, यानी दो दो दरोगा का दोस्तों डिपार्टमेंट में वैकेंसी जारी की गई है। तो सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ प्रोविजन कांस्टेबल वाले पर हम क्लिक करते हैं। देखो इस पर जैसे ही हमने क्लिक किया ना, यहाँ पर देखो दोस्तों सबसे पहले ऊपर ही आप लोग देख सकते हो यहाँ पर, ठीक है, कि दो तारीख के डेट में दोस्तों ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है, ठीक है। और दोस्तों यहाँ पर इंग्लिश और हिंदी दोनों लैंग्वेज में आप देख सकते हो। साथ में दोस्तों फायर सर्विस वाले पर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पर भी आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ से आप लोग नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हो। देखो दोस्तों दो तारीख के डेट में मैं अभी जो वीडियो बना रहा हूँ ना दोस्तों, रात को एक बज के बयालीस मिनट अभी वर्तमान में हो रहा है, ठीक है। दो तारीख को दोस्तों बारह से एक बजे के बीच में ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है और आपके लिए दोस्तों एक बज के बयालीस मिनट पर हमें रात को वीडियो बना रहा हूँ, ठीक है। इसलिए जरूर चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा दोस्तों। आपके लिए सबसे पहले कोशिश होता है वीडियो प्रोवाइड कराने का और कड़ी मेहनत तो करना हमारा काम ही है और आप लोग तो कड़ी मेहनत करती हो जॉब लेने के लिए, तो इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा। चलो संपूर्ण डिटेल्स में नोटिफिकेशन को डाउनलोड करके आपको बताता हूँ। देखिए दोस्तों हमने नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया, बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग, ठीक है। यहाँ पर आप वेबसाइट देख सकते हो। अब देखो दोस्तों यहाँ पर ध्यान से मैं पढ़ के सुनाता हूँ आपको। मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग बिहार सरकार में अवर निरीक्षक मद्य निषेध सब इंस्पेक्टर आपका प्रोविजन और दोस्तों बिहार अग्नि अग्निशमन सेवा आयोग गृह विभाग आरक्षित शाखा में अनुमंडल अग्निशमन पदाधिकारी sub divisional fire station officer, यानी दो आपका वैकेंसी है। एक तो दोस्तों सब इंस्पेक्टर का यहाँ पर वैकेंसी है जिसको एसआई बोलते हैं, ठीक है, दारोगा बोलते हैं हिंदी में। इसके अलावा दोस्तों sub divisional fire station officer, ये दो पद पर वैकेंसी, दारोगा से ये ऊपर पद हो गया, ठीक है। रिक्त पदों पर संयुक्त प्रतियोगी प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर सीधी भर्ती की नियुक्ति होती विज्ञापन। ऑनलाइन आवेदन प्राप्ति की अंतिम तिथि दोस्तों देखिए फॉर्म भरने का लास्ट डेट है चार दोस्तों छः तक, चार छः यानी कहने का चार जून तक, ठीक है। कब से फॉर्म भरा जाएगा वो भी देख लो, नीचे आओगे ना तो यहाँ पर दोस्तों लिखा गया है ये जो वैकेंसी का फॉर्म स्टार्ट हो रहा है दोस्तों चार मई से अप्लाई होना स्टार्ट हो रहा है, यानी कल के डेट से, ठीक है। अब देखो इसके लिए क्वालिफिकेशन कितना सीट है सारा कुछ मैं बताता हूँ, नीचे दिया होगा मैं आपको पढ़ के बताता हूँ। देखो सबसे पहले आवेदन कौन कर सकता है, भारत का नागरिक होना अनिवार्य है, पुरुष महिला और थर्ड जेंडर आवेदन कर सकते हैं, ठीक है। अब देखो अभ्यर्थी को जो शैक्षणिक योग्यता है ना एक एक दो तक आपका शैक्षणिक योग्यता होना चाहिए, यानी क्वालिफिकेशन जो मांगा गया है ना दोस्तों आपका 1 जनवरी 2023 तक का आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है। और दोस्तों किसी भी विश्वविद्यालय से स्नातक यानी ग्रेजुएशन आपने कर रखा है, इसमें परसेंटेज का इशू नहीं है, ठीक है, बस आप ओनली पास हो ना अप्लाई कर सकते हो। ग्रेजुएशन आपने कर रखा है, ठीक है, ये चाहे आप बीए कर रखा हो, बीएससी या बीकॉम, आप अप्लाई कर सकते हो। कब तक आपका कंप्लीट होना चाहिए, 1 जनवरी 2023 तक कंप्लीट होना चाहिए। एज की जो गणना है ना, है ना 1 जनवरी 2023 से की जाएगी। अभ्यर्थियों का दोस्तों उम्र देखो यहाँ पर यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, मैट्रिक के आपका प्रमाण पत्र है ना, सर्टिफिकेट, उसके अनुसार यहाँ पर है। बाकी दोस्तों यहाँ पर देखो समान कोटि के पुरुषों के लिए दोस्तों आपका 20 साल मिनिमम है और मैक्सिमम 37 साल। और दोस्तों महिलाओं का 20 से लेकर 40 साल, यानी आप जनरल में फीमेल है तो 3 साल एक्स्ट्रा मिलता है मेल की तुलना में। इसके अलावा पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा आयु, दोस्तों पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग, ठीक है, पुरुष और महिलाओं, यानी जिसको कहने का मतलब बीसी और ईबीसी, 20 से लेकर 40 साल तक यहाँ पर उम्र दिया गया है, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति, ठीक है, यानी एससी और एसटी के लिए दोस्तों यहाँ पर देखो, और थर्ड जनरल के लिए भी 20 से लेकर 42 साल तक, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। बाकी दोस्तों टोटल सीट कितना है ये मैं आपको बता दूं। देखो यहाँ पर दोस्तों सीट दिया गया ऊपर ही, यहाँ पर देखो सबसे पहले आपका बात करें ना अवर निरीक्षक मद्य निषेध में ये लेवल छः का आपका सैलरी मिलेगा। लेवल छः का सैलरी का मतलब कहने का मतलब है ना आपका दोस्तों सारा महंगाई भत्ता जितने भी अलाउंसेस जोड़कर ना तो पैंतालीस हज़ार प्लस आपका सैलरी प्रथम महीने का हो जाएगा, ठीक है। देखो इसमें ग्यारह पोस्ट है, मद्य निषेध वाले में ग्यारह ही पोस्ट है। बाकी दोस्तों अनुमंडल अग्निशामक सामान्य पदाधिकारी में दोस्तों लेवल छः का वैकेंसी है, पैंतालीस प्लस आपका सैलरी मिलेगा। इसमें फिफ्टी थ्री पोस्ट है, ठीक है, बैकलॉग सहित आपका तिरपन पोस्ट है, यानी तिरपन पोस्ट ये और ग्यारह पोस्ट ये है। टोटल अगर काउंट करो तो चौंसठ पोस्ट ही मात्र दोस्तों वैकेंसी है। ये दोस्तों चौंसठ पोस्ट है ना, ये बिहार पुलिस दरोगा का जो एक अलग और वैकेंसी निकलने वाला है, डायरेक्ट वैकेंसी, वो दोस्तों बारह सौ अट्ठासी अलग से निकलने वाला है। उसका एक सेपरेटेड वीडियो में एक आध दिन में बनाऊंगा, वो कब से आएगा। मगर दोस्तों ये वैकेंसी दो डिपार्टमेंट में निकला है, कुल मिलाकर चौंसठ पोस्ट है, ठीक है। तो वो दोस्तों अलग से बारह सौ आपका अट्ठासी पोस्ट पर वैकेंसी आ रहा है। अब देखो इसके लिए दोस्तों क्वालिफिकेशन वगैरह सारा कुछ मैं आपको बता दिया। अब देखो नीचे आओगे ना तो यहाँ पर ऊंचाई लंबाई सारा कुछ दिया गया कि आपका शारीरिक मापदंड है क्या होना चाहिए, ये सब कुछ मैं आपको बता देता हूँ। और आप लोगों को कम लग रहा होगा, कोई कोई बच्चा हो ना कि भाई चौंसठ पोस्ट है मात्र इतना पर हमें हमारा क्या होगा। देखो इसमें बहुत कम फॉर्म अप्लाई होगा, एक से लेकर डेढ़ लाख के बीच ही दोस्तों फॉर्म इसमें अप्लाई होगा, तो आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए। इसी चक्कर में दोस्तों साठ चौंसठ सीट है, बच्चे नहीं अप्लाई करते, तो आपको जरूर अप्लाई करना चाहिए और ज़्यादा पैसा भी नहीं लगेगा। मैं आगे बताऊंगा। ऊंचाई आपका जो देखिए 165 सेंटीमीटर होना चाहिए समान वर्ग, ठीक है। बाकी दोस्तों आप अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुष हैं तो 160 सेंटीमीटर। बाकी दोस्तों अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति के पुरुष और महिलाओं के लिए एक साठ, ठीक है। सभी वर्ग के महिलाओं के लिए एक पचपन आपका मांगा गया है, ठीक है। अब देखो सीना की बात करें ना, सबसे पहले यहाँ पर देखो पिछड़ा वर्ग और अत्यंत पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए न्यूनतम आपका इक्यासी फुलाकर छियासी, और दोस्तों अनुसूचित जाति एससी और एसटी के लिए दोस्तों सेवेंटी नाइन से एट्टी फोर।
ठीक है। अब देखो फुलाने के बाद दोस्तों यहाँ पर हो गया वजन। देखो महिलाओं का चौ आपका अड़तालीस के जी कम से कम वजन होना चाहिए, इससे कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब देखो इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर प्रतियोगिता परीक्षा के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। क्या क्या पूछेगा यहाँ पर देखो, प्रथम चरण में बात करें ना तो प्रारंभिक परीक्षा में दोस्तों 200 अंकों का एक प्रश्न पूछा जाएगा, यानी टोटल यहाँ पर कुल संख्या प्रश्नों की 100 होगी। 100 क्वेश्चन होगा, एक क्वेश्चन 2 नंबर का होगा, यानी 200 मार्क्स का, ठीक है। 100 क्वेश्चन 200 मार्क्स का। इसमें आपका 2 घंटे का समय मिलेगा। क्या क्या पूछेगा देखो, समान ज्ञान और समसामयिक मुद्दों यानी जीके जीएस से संबंधित आपका प्रश्न पूछेगा, ठीक है। तो ज़्यादातर क्वेश्चन देखो यहाँ पर दोस्तों क्या रहता है ना, बस यही है। यहाँ पर देखो सम, सामान्य ज्ञान और समसामयिक मुद्दों से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे। तीस परसेंट कम से कम लाना अनिवार्य है दोस्तों मुख्य परीक्षा में, नहीं तो तीस परसेंट नहीं लाते हो ना तो अघोषित घोषित किया जा सकता है, ठीक है, असफल घोषित किया जाएगा। तो तीस परसेंट से काम नहीं होता है, मिनिमम ये क्राइटेरिया दिया रहता है, आपको ज़्यादा से ज़्यादा लाने की कोशिश करना है, ठीक है। प्रारंभिक परीक्षा में दोस्तों प्राप्त अंकों के आधार पर कुल वैकेंसी, कुल जितना वैकेंसी है ना उसका बीस गुना, यानी दोस्तों आपका चौंसठ वैकेंसी है, यानी उसका बीस गुना अगर बात करें तो एक सौ अट्ठाईस, ये देखो बारह सौ अस्सी आपको व्यक्तियों को बुलाएगा सेकंड स्टेज के लिए, ठीक है, उसका चयन होगा सेकेंड स्टेज के लिए। अब देखो सेकेंड स्टेज में क्या पूछेगा दोस्तों, यहाँ पे देखो, देखो प्रथम आपका दो सौ अंकों का सेम दोस्तों आपका क्या होगा, दो घंटे समय मिलेगा, सामान्य हिंदी आपका पूछेगा, यानी दोस्तों क्या है ना सौ क्वेश्चन आपका हिंदी से सेकंड ईयर की बात करो, प्रथम आप पास करोगे जिसमें जीके जीएस केवल है सौ क्वेश्चन दो सौ मार्क्स का, ठीक है, वो पास करोगे तो आपका सेकंड स्टेज में केवल सौ यहाँ पे देखो क्वेश्चन आपका हिंदी से रहेगा, दो सौ मार्क्स का एक क्वेश्चन क्योंकि दो नंबर का है, दो घंटे का समय और मिनिमम तीस परसेंट लाना है। ये बस क्वालिफाई नेचर का, इसका मेरिट से कोई लेना देना नहीं है, तीस परसेंट लाओ पास हो जाओगे, ठीक है। अब देखो द्वितीय जो पाठ हो गया ना, यहाँ पर सामान्य आपका अध्ययन हो गया, सामान्य विज्ञान हो गया, नागरिक शास्त्र, इतिहास, भारत का भूगोल, गणित और मानसिक योग्यता जांच, यानी रीजनिंग से संबंधित प्रश्न होगा। ये दोस्तों दो सौ मार्क्स का होगा, सौ क्वेश्चन पूछेगा, दो घंटे का समय है। और निगेटिव मार्किंग देखो दोनों चरणों में प्रथम और सेकंड दोनों स्टेज में आपका जीरो पॉइंट टू यानी पाँच क्वेश्चन गलती करोगे तो एक नंबर कटेगा, ये ध्यान रखिएगा, तो निगेटिव ज़्यादा नहीं है। बाकी दोस्तों देखो मुख्य परीक्षा के आधार पर रिक्तियों का छः गुना जो व्यक्ति है ना उनका दोस्तों मेगा सूची शारीरिक दक्षता परीक्षा यानी फिजिकल के लिए टोटल वैकेंसी का चौंसठ का अगर छः गुना कर दीजिए उतना व्यक्तियों को बुलाया जाएगा फिजिकल के लिए। अब फिजिकल में आपका दौड़ कितना होगा, सबसे पहले अगर बात करें ना सभी कोटि के पुरुषों के लिए वन पॉइंट सिक्स किलोमीटर का दौड़ होगा, साढ़े छः मिनट का समय मिलेगा। सभी कोटि के महिलाओं के लिए दोस्तों एक किलोमीटर का दौड़ होगा, छः मिनट का समय मिलेगा। ऊंची कूद की बात करें तो सभी पुरुष मतलब कोटि के पुरुषों के लिए चार फीट मिनिमम आपको फांगना होगा, ठीक है, और महिलाओं को तीन फीट आपका फांगना होगा। लंबी कूद की बात करें तो आपका बारह फीट हो गया सभी पुरुषों के लिए और महिलाओं के लिए नौ फीट, ठीक है, तीन तीन चांस मिलता है। और गोला भी फेंकना होगा, सोलह पाउंड का गोला सोलह फीट तक पुरुषों को, और महिलाओं की अगर बात करें तो बारह पाउंड का गोला आपका दस फीट तक फेंकना होगा, ठीक है। ये सब सारा कुछ है। बाकी दोस्तों मेगा सूची आपका यहाँ पर दिया गया है कि आपको किस आधार पर बनेगा, मतलब वही है सेकंड स्टेट के स्तर पर मेगा सूची बनेगा। बाकी यहाँ पर कैटेगरी वाइज सीट कितना है वो भी देख लो। सबसे पहले अनुसूचित जाति के लिए चार पोस्ट है, ठीक है।
अनुसूचित जाति के लिए है, अनुसूचित जाति महिला के लिए सीट नहीं है। अनुसूचित जाति दोस्तों यहाँ पर देखो जनजाति, इसके लिए भी सीट नहीं है। अब जहाँ पर दोस्तों आप लोग देखो कितना है पिछड़ा वर्ग, अब दोस्तों पिछड़ा वर्ग बीसी को बोलते हैं, ठीक है, बीसी का चार सीट है। अब जहाँ पर सीट नहीं है ना दोस्तों, इसका मतलब ये नहीं कि आप लोग अप्लाई नहीं कर सकते, आपको जनरल से अप्लाई कर सकते हो। अगर चाहो ना तो जनरल से अपना कैटेगरी जनरल मान लीजिएगा, उसमें अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। ये देखिएगा, ध्यान रखिएगा, अनारक्षित यहाँ पर एक पोस्ट है, ठीक है, यहाँ पर जनरल से अप्लाई कर सकते हो। पिछड़ा बीसी में दोस्तों चार सीट हो गया, ये दोस्तों ध्यान रखिएगा, ये ग्यारह सीट के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। इसके अलावा दोस्तों E B E W S का एक पोस्ट है, तो जिस कैटेगरी में सीट नहीं है तो आप जनरल से, हालांकि जनरल में दोस्तों ग्यारह पोस्ट वाला में एक ही पोस्ट है, तो वो आप ध्यान से अप्लाई करना है। बाकी दोस्तों यहाँ पर देखो ना, सेकंड वाला जो आपका अग्निशमन वाला है उसमें आपका कितना सीट है, अनारक्षित यानी जनरल का दोस्तों अगर बात करें ना, यहाँ पर देखो पद की संख्या आपका अठारह है, तो इसमें अप्लाई कर सकते हो। महिलाओं का छः सीट हो गया, तो महिला इसमें अप्लाई कर सकती है। ई डब्ल्यू एस का आठ, ई डब्ल्यू एस का पाँच और एक सीट है फीमेल में। अनुसूचित जाति का नौ और दोस्तों तीन पोस्ट है, ठीक है। अब देखो अनुसूचित जनजाति का एक और जीरो सीट हो गया, और पिछड़ा वर्ग का अगर बात करें अत्यंत पिछड़ा ईबीसी का ग्यारह हो गया और तीन महिला में, और पिछड़ा वर्ग का सात और एक पोस्ट है, और दोस्तों ईबीसी का आरक्षण होता है फीमेल का, तो वो दो सीट है। ये देख लीजिए, ये ध्यान रखिएगा। बैकलॉग पदों की संख्या क्या होता है, ये अगर जानकारी चाहिए ना, जो पिछला वैकेंसी में रह गया था बच्चा उसका, तो उसमें आपका सीट ही नहीं है, बहुत कम सीट है, तो जीरो जीरो दो एक पाँच तो सात सीट है, तो इसको छोड़कर दोस्तों बाकी ये सभी के लिए सीट होने वाला है। तो यहाँ पर कैटेगरी वाइज आपको जिसमें अप्लाई करना है तो दो आप पूछिएगा दोनों में अप्लाई कर सकते हैं। हाँ, प्रीफरेंस पहला नंबर पे ये वाला डाल दीजिएगा और सेकंड नंबर पर ग्यारह पोस्ट वो डाल दीजिएगा। फॉर्म आपको एक ही भरना है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। सारा कुछ बोल दिया। आरक्षण का लाभ बिहार के मूल निवासियों को मिलेगा, अदर स्टेट से है तो आपको जनरल में काउंट किया जाएगा, और जनरल में काउंट किया जाएगा तो आपको भरना किसमें है दोस्तों, ये वाला पोस्ट देखो अग्निशामन वाला में भरना है, इसमें जनरल का अठारह पोस्ट है, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। तो इसमें आप लोग भर सकते हो। तो ये अच्छा दोस्तों हो, होने वाला है अदर स्टेट के लिए भी। आप लोग एक से डेढ़ लाख फॉर्म अप्लाई होगा, बाकी कुछ है ज़्यादा है नहीं दोस्तों। चार तारीख से फॉर्म भराएगा, आपको ऑनलाइन माध्यम से फॉर्म भरना है। तो सारा जानकारी हमने दे दिया। रात को वीडियो आपके लिए बना रहा हूँ, इसलिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाइएगा। धन्यवाद।